Pentium processor Intel corporation का पेंटियम पर्सनल कंप्यूटर्स में विस्तृत रूप से प्रयोग किया जाने वाला प्रोसेसर है। 32 बिट के इस प्रोसेसर की शुरुआत इंटेल ने उन्नीस सौ तिरानवे में की। पर्सनल computer में निर्मित इंटेल के चार सौ छियासी माइक्रोप्रोसेसर को इसने माइक्रोचिप ऑफ़ चॉइस के रूप में बदल दिया। इसमें 3.3 लाख ट्रांजिस्टर्स होते हैं। इसके पिछले 80486 चिप वालों से लगभग तीन गुना अधिक। हालाँकि निर्माण के दौरान ही Pentium Processor का स्थान पेंटियम प्रो व पेंटियम प्रोसेसर्स ने ले लिया। इंटेल ने उन्नीस सौ तिरानवे में पेंटियम 3 और अभी हाल ही में पेंटियम 4 प्रोसेसर विकसित किया। Pentium 3 processor. Pentium 3 synchronised dynamic random access memory यानी एस डी रैम के साथ ही आता है, जो कि प्रोसेसर और मेमोरी के बीच डाटा का ट्रांसफ़र अत्यंत तीव्र गति से करता है। पेंटियम 3 इंटेल द्वारा पेंटियम 2 के बाद डिज़ाइन किया गया था। पेंटियम 3 की गति विशेष रूप से उन एप्लीकेशंस को लिखने में तीव्र होती है, जो इसके के ए टी एम ए आई नए निर्देश का लाभ लेते हैं। computer के 70 नए निर्देश 3D image, streaming video, speech recognition और ऑडियो एप्लीकेशंस को शीघ्रता से संभव बनाते हैं। के टी एम ए आई कोड के सभी सीपीयू थोड़े से समय के लिए शुरू किए गए। इसके अलावा पेंटियम 3 800 मेगाहर्ट्ज तक गति की क्लॉक उपलब्ध कराते हैं। पेंटियम 3 के विभिन्न प्रकार उपलब्ध हैं, जिनके नाम हैं कटमाई, कॉपरमाइन, कॉपरमाइन टी तथा ट्यूलैटिन। कटमाई कटमाई इंटेल के पेंटियम 3 के पहले कोर प्रोसेसर के कोड का नाम था। कटमाई इंटेल के 32 बिट पेंटियम 3 प्रोसेसर फैमिली का और पेंटियम 2 प्रोसेसर के स्थान पर यह पहला प्रकार था। फरवरी 1999 में इसे 500 मेगाहर्ट्ज की गति के साथ शुरू किया गया था। सितंबर 1999 में इंटेल ने 133 मेगाहर्ट्ज एफएसबी व 600 मेगाहर्ट्ज सीपीयू के साथ सबसे तेज व सबसे आधुनिक कटमाई को शुरू किया गया। कटमाई की नई खोज एक नए निर्देशों का सेट था, जिसे कटमाई न्यू इंस्ट्रक्शन कहा जाता था, जिसका नाम बाद में streaming single instruction multiple data यानी S I M D extension S S E हो गया। कटमाई आधारित पेंटियम 3 के सीपीयू में 512 केबी बैकसाइड के साथ कोर फ्रीक्वेंसी के आधे चक्र में चलने वाली L2 कैशे थी।
कॉपरमाइन। कटमाई के आने के आठ महीने के भीतर ही इंटेल ने कॉपरमाइन के साथ पहला नया प्रोसेसर 0.18 माइक्रोन टेक्नोलॉजी पर आधारित पेंटियम 3 कोर शुरू किया। बेहतर निर्माण तकनीक व अत्यंत छोटे आकार के सीपीयू के साथ इसे लाया गया, जिसके कारण यह कम खर्चीला व दो सौ छप्पन के बी एल दो कैशे के साथ शामिल किया गया। यद्यपि इंटीग्रेटेड एल दो कैशे का आकार पेंटियम 2 व पेंटियम 3 प्रोसेसर की पिछली पीढ़ी के एल दो कैशे आकार से दो गुना छोटा था, कैशे का मुख्य लाभ इसकी गति था क्योंकि कैशे प्रोसेसर की फ्रीक्वेंसी से चल रहा था। कॉपरमाइन प्रोसेसर्स 500 मेगाहर्ट्ज से 1000 मेगाहर्ट्ज तक की गति के बनाए गए थे। इंटेल ने प्रोसेसर्स को 1133 मेगाहर्ट्ज की मात्रा के साथ सीमित कर निकालने की घोषणा की। Coppermine T. Coppermine T Coppermine एवं ट्यूलैटिन के बीच के एक मध्यवर्ती चरण की पुनरावृत्ति है। निम्न वोल्टेज प्रणाली लॉजिक से सपोर्ट लेने के लिए लेटर पर स्थित होती है, लेकिन कोर पावर पूर्व निर्धारित वोल्टेज स्पेक्स के अंदर पहले से ही स्थित रहती है, जिससे कि यह पुराने सिस्टम बोर्डों पर काम कर सके। यह पी छह माइक्रो संरचना पर आधारित है। ट्यूलैटिन। ट्यूलैटिन की संरचना लगभग कॉपरमाइन के समान ही होती है, यहाँ तक कि बढ़ा हुआ एल दो कैशे किसी भी संरचना के परिवर्तन का कारण नहीं था। ट्यूलैटिन की विशेषताएं एडवांस ट्रांसफर के समान होती हैं, जो दो सौ छप्पन बिट एक्सेस बस के साथ कोर फ्रीक्वेंसी में काम करता है। इंटेल ने ट्यूलैटिन से सीरियल नंबर सपोर्ट हटा दिया, जो कि पुराने पेंटियम 3 प्रोसेसर्स की एक खास विशेषता के रूप में उपयोग किए जाते थे और जिसने उपयोगकर्ताओं के बीच विवाद पैदा कर दिया था। ट्यूलैटिन के सीपीयू की बाहरी संरचना अपने आप में अलग होती है। होक्स से अभिप्राय है कि यदि पूर्वानुमान सही है तो प्रोसेसर डाटा लेने में कम समय लेता है। पेंटियम 3 प्रोसेसर की संरचनात्मक विशेषताएं। पेंटियम 3 में पी छह डायनामिक एग्जीक्यूशन माइक्रो आर्किटेक्चर जैसी संरचनात्मक विशेषताएं होती हैं। Dual independent bus, multi transactional bus और इंटेल एमएमएक्स वर्धित टेक्नोलॉजी। इनके अलावा इसकी दो अत्यंत महत्वपूर्ण विशेषताएं जैसे कि प्रोसेसर सीरियल नंबर और स्ट्रीमिंग SIMD एक्सटेंशन SSE हैं। P छह dynamic execution micro architecture. P छह कोर इंटेल प्रोसेसर की एक्स छियासी लाइन की छठी पीढ़ी थी। तकनीकी रूप से अस्थायी संचालन और आदेश के बाहर पूरा होने के कारण इंटेल द्वारा इसे डायनामिक एग्जीक्यूशन कहा गया है। यह मल्टीपल ब्रांचेस प्रोसेसर के काम करने की गति को तीव्र कर संचालित होने वाले प्रोग्राम को पूर्वानुमानित करता है। यह निर्देशों के मध्य डाटा की निर्भरता का विश्लेषण करके निर्देशों की सूची को अनुकूलित व पुनर्गठित करता है।
यह सैद्धांतिक रूप से निर्देशों का संचालन करता है। अनुकूलन सूची के आधार पर यह सुनिश्चित करता है कि प्रोसेसर की सुपरस्केलर एग्जीक्यूशन इकाइयाँ प्रवृत्त रहें। यह प्रोसेसर की संपूर्ण परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है। Dual independent bus DIB dual independent bus की संरचना सबसे पहले इंटेल और एएमडी ने छठी पीढ़ी के प्रोसेसर्स में क्रियान्वित की। डीआईबी को प्रोसेसर बस की बैंडविड्थ और परफॉर्मेंस को सुधारने के लिए बनाया गया था। पेंटियम तीन प्रोसेसर ड्यूअल इंडिपेंडेंट बस की हाई परफॉर्मेंस को सपोर्ट करता है। डीआईबी एल2 कैशे को प्रतिबद्ध उच्च गति युक्त कैशे बस पर जो कैशे ट्रैफ़िक के मुक्त सिस्टम बस को अनुमति देता है, मैं करता है। प्रोसेसर उच्च गति की विशेष बस, जिन्हें बैकसाइड बस कहा जाता है, का उपयोग करके L2 cache से आने जाने वाले डाटा को पढ़ता एवं लिखता है। यह मुख्य मेमोरी सिस्टम बस से सीपीयू को अलग करता है, जिसे अब फ्रंट साइड बस कहा जाता है। यह सिंगल बस आर्किटेक्चर प्रोसेसर के ऊपर तीन गुना तक की बैंडविड्थ परफॉर्मेंस देता है। यह 100 मेगाहर्ट्ज तक के सिस्टम बस के विकास को भी सपोर्ट करता है। Multi transactional system bus. System bus 133 megahertz की गति पर संचालित होती है, जो मौजूदा बैंडविड्थ से प्रोसेसर में 33 प्रतिशत की वृद्धि, अर्थात 100 मेगाहर्ट्ज सिस्टम के साथ 33 मेगाहर्ट्ज सिस्टम अतिरिक्त रूप से करती है। बस कई शेष बचे ट्रांजैक्शन को बैंडविड्थ की उपलब्धता बढ़ाने के लिए सपोर्ट करती है। इसके अलावा यह केवल दो प्रोसेसर्स के पैकेज तक S E C C E दो ग्लूलेस सपोर्ट भी प्रदान करती है। यह कम लागत में टू वे सिमेट्रिक मल्टीप्रोसेसर की सुविधा, मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम व मल्टी थ्रेडेड एप्लीकेशन की परफॉर्मेंस में महत्वपूर्ण रूप से वृद्धि करती है। लेवल दो एल दो advanced transfer cache. Advanced transfer cache ATC micro architectural संशोधन को लेवल दो कैशे व लेवल एक कैशे के मध्य उच्चतम डाटा बैंडविड्थ इंटरफेस देने के लिए शामिल करते हैं। साथ ही प्रोसेसर कोर पूरी तरह से प्रोसेसर कोर फ्रीक्वेंसी के साथ स्केलेबल होता है। एटीसी की विशेषताएँ ये सब है। नॉन ब्लॉकिंग पूरी गति के साथ ऑन डाई लेवल दो कैशे, आठवें सेट के साथ साहचर्य, लेवल दो कैशे के लिए दो सौ छप्पन बिट डाटा बस, पृथक कैशे की बजाय कैशे डाटा में इंटरफेस की विलंबता को कम करता है। चौसठ बिट कैशे बस के माध्यम से कैशे ऑन mother board की परफॉर्मेंस को बढ़ाया जाता है।
Streaming SIMD extensions. Pentium तीन प्रोसेसर की महत्वपूर्ण विशेषता स्ट्रीमिंग SIMD extensions SSE है। स्ट्रीमिंग SIMD extension X छियासी आर्किटेक्चर के इंस्ट्रक्शन का एक सेट एक्सटेंशन होता है, जिसे 1999 में इंटेल द्वारा डिज़ाइन व प्रस्तुत किया गया था। प्रायः प्रोसेसर SISD होते हैं, जिसमें सिंगल इंस्ट्रक्शन तथा सिंगल डाटा होते हैं, अतः प्रोसेसिंग एक इंस्ट्रक्शन में एक डाटा की होती है। SIMD का सिद्धांत में MMX एवं SSE दोनों का योगदान रहा है, लेकिन ये हैंडल करने वाले डाटा के प्रकार व प्रोसेसर को सपोर्ट करने के तरीके में भिन्न होते हैं। इंटीजर्स के लिए SIMD MMX instruction होते हैं व single precision floating point number के लिए SIMD SSE instruction होते हैं। MMX instruction एक साथ दो बत्तीस बिट इंटीजर में, जबकि SSE एक साथ चार बत्तीस बिट फ्लोट में काम करते हैं। MMX व SSE में सबसे बड़ा अंतर यह है कि MMX के लिए कोई नए रजिस्टर परिभाषित नहीं किए गए, जबकि SSE के लिए आठ नए रजिस्टर्स परिभाषित किए गए हैं। SSE को 3D graphics applications में उपयोग किया जा सकता है। Processor serial number. Processor serial number या चिप आईडी पेंटियम तीन प्रोसेसर का एक अलग पहचान कारक बर्न्ड है, जिसे इंटरनेट पर एक्सेस कराया जा सकता है। यह ई कॉमर्स साइट्स व अन्य कौन सी मशीन साइट विज़िट कर रही है या सर्विस काम में ले रही है को यह जानने की अनुमति देती है। इससे इंटेल इंक को एक बड़े विवाद में घसीटा गया, लेकिन इंटेल दावा करता है कि प्रोसेसर सीरियल नंबर व्यापार और ग्राहक गणना दोनों से जुड़ी विस्तृत एप्लीकेशंस में वैल्यू ऐड कर सकता है। सुरक्षा, प्रबंधन और सूचना प्रबंधन जैसे कई फायदे प्रोसेसर सीरियल नंबर से मिलते हैं। प्रोसेसर सीरियल नंबर सुरक्षा के लाभ। ई कॉमर्स की यह आश्वस्तता इस बात पर निर्भर करती है कि केवल आधिकारिक व्यक्ति ही गोपनीय जानकारी को प्राप्त करे। एप्लीकेशन पहचान के एक अन्य एलिमेंट के रूप में प्रोसेसर सीरियल नंबर का लाभ उठा सकती हैं। इस तरह गोपनीयता और बढ़ती है। इसी प्रकार प्रोसेसर सीरियल नंबर उन ग्राहक की वेबसाइट के लिए डाटा की सुरक्षा को कड़ा करता है जो किसी विशेष सेक्शन को रखना चाहते हों, जैसे कि केवल अपने फैमिली के सदस्यों आदि के लिए खुला रखना चाहते हैं। प्रबंधनीयता।
आईटी विभाग मैक एड्रेस या बायोस की GUID जैसी जानकारियों का पता लगाने के लिए अलग अलग तरीके अपनाता है, लेकिन इंटेल का दावा है कि इन सबको मिटाया जा सकता है, इसलिए ये कम विश्वसनीय है। लेकिन प्रोसेसर सीरियल नंबर को विश्वसनीयता के साथ प्रयोग में लाया जा सकता है, क्योंकि निर्माण के समय एक बार यह चिप पर बर्न हो जाए तो फिर इसे कभी मिटाया नहीं जा सकता। चिप आईडी का उपयोग करके डिज़ाइन की गई एप्लीकेशन आईटी के कस्टमर्स को उनके संसाधनों को और कम खर्चे में व्यवस्थित करने में मदद करती है। एसएसई इंस्ट्रक्शंस के प्रकार। एसएसई की सबसे लाभप्रद सुविधा 128 बिट आर्किटेक्चर चौड़ाई है। बुनियादी दृष्टिकोण प्रचलित चौंसठ बिट डाटा पाथ का डबल साइकिल करना था। इस फॉर्मेट को चयन करने का परफॉर्मेंस लाभ डाई आकार में 10 प्रतिशत की वृद्धि रखते हुए 1.5 माइनस दो एक्स की गति प्रदान करना था। एसएसई 70 इंस्ट्रक्शंस का काफ़ी बड़ा सेट होता है, जो कि पेंटियम 3 प्रोसेसर की तीन श्रेणियों SIMD floating point, new media instruction और स्ट्रीमिंग मेमोरी इंस्ट्रक्शन के लिए काफ़ी उपयोगी हो सकता था। एसएसई इंस्ट्रक्शंस विभिन्न प्रकार के होते हैं, जिनके नाम हैं SIMD FP instructions, data movement, conversion type, memory streaming. SIMD FP instructions. SIMD FP instructions सभी पैक्ड मोड के या पैक्ड डाटा के स्केलर मोड के कम से कम महत्वपूर्ण पेयर्स के समांतर क्रम में ऑपरेट होते हैं। इंस्ट्रक्शंस आर्किटेक्चरल रूप से प्रेषित नई अवस्था का उपयोग करते हैं। नई अवस्था के जुड़ने से जटिलता में कमी आती है और प्रोग्रामिंग मॉडल के मामले समाप्त हो जाते हैं। इसने 128 बिट रजिस्टर्स की नई रजिस्टर फ़ाइल की शुरुआत की। इनमें से प्रत्येक चार IEEE के single precision FP data elements के वेक्टर को संचित रखने में सक्षम है। SIMD इंस्ट्रक्शन दो रजिस्टर्स के सापेक्षिक एलिमेंट्स में अंकगणित परफॉर्म कर दो रजिस्टर्स में से एक के लिए चार एलिमेंट परिणामी वेक्टर देता है। इस प्रकार आर्किटेक्चर सिंगल इंस्ट्रक्शन।